Hello students, welcome to G1 Classes. देखिएगा आज के ये क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और काफ़ी क्वेश्चंस आपको ऐसे मिलेंगे जो आप पर आते होंगे और कुछ क्वेश्चंस नए जुड़े हुए हैं जो आपकी परीक्षा में पूछे जाने वाले हैं, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स नहीं जानते हैं, तो उनको ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन है, आगरा किला किसने बनवाया था? आगरा किला किसने बनवाया था बताइएगा। आगरा किला किसने बनवाया था? स्टूडेंट्स कमेंट कीजिएगा। ऑप्शन है हुमायूं, अकबर, नरसिंह आल्हा। तो बताइए कि ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा। आगरा किला किसने बनवाया था? तो यदि ऑप्शन आपके बी है अकबर, तो आप बिल्कुल सही है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर होगा अकबर। अकबर बी ऑप्शन को लॉक कीजिएगा। आगरा का जो किला है वो बनवाया था अकबर ने। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी के लोगों का सबसे महत्वपूर्ण वृक्ष कौन सा है? सिंधु घाटी से काफी ज्यादा क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है सिंधु घाटी के लोगों का सबसे महत्वपूर्ण वृक्ष। वृक्ष की बात हो रही है तो सबसे महत्वपूर्ण वृक्ष कौन सा होगा वो आपको बताना है। तो पहला है बरगद, दूसरा पीपल, लिप्टिस या फिर छोटी फुलवारी। चार ऑप्शन है, ऑप्शन आपको बताना है सिंधु घाटी के लोगों का सबसे महत्वपूर्ण वृक्ष कौन सा था। तो यहाँ पर बरगद है, पीपल है, लिप्टिस है और छोटी फुलवारी है। तो आपका नम-, ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पीपल। तो पीपल का जो वृक्ष है वह सिंधु घाटी के लोगों का सबसे महत्वपूर्ण वृक्ष था, वह उसकी पूजा करते थे। तो पीपल का वृक्ष याद रखेगा, पीपल, ठीक है, पीपल का वृक्ष है जो सिंधु घाटी सभ्यता के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण वृक्ष था। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता के लोग किस धातु को नहीं जानते थे? तो ऐसी कौन सी धातु थी जिसको हड़प्पा सभ्यता के लोग नहीं जानते थे? आपने देखा होगा मूवी में भी कि वहां पर कांसा के, सोने के, इस तरीके से जो हथियार थे वो होते थे, ठीक है, जिनका जो है सप्लाई की जाती थी, दूसरों को बेचा जाता था। तो हड़प्पा सभ्यता के लोग किस धातु को नहीं मानते थे? तो हड़प्पा सभ्यता के लोग नहीं मानते थे किस धातु को? ऑप्शन दिया है सोना, पीपल, सॉरी पीतल, चांदी, लोहा। सोना, पीतल, चांदी, लोहा, इन चार में से कौन सी वह धातु है जिस धातु को हड़प्पा सभ्यता के लोग नहीं जानते थे? तो स्टूडेंट्स यदि आपको ऑप्शन डी है लोहा, तो आप बिल्कुल सही हैं। डी लोहा धातु ऐसी है जो सड़क, जो हड़प्पा सभ्यता के लोग जिसको नहीं जानते थे, ठीक है। तो हड़प्पा सभ्यता के लोग लोहे को नहीं जानते थे। ऑप्शन नंबर डी लॉक कीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक दिनों तक जीने वाला प्राणी कौन सा है? इस क्वेश्चन को सभी को पता होगा। ये क्वेश्चन ऐसा है कि सभी को इस क्वेश्चन का आंसर पता होगा कि क्या है। इस क्वेश्चन को सभी लोग आंसर कीजिएगा जल्दी से। सभी को पता होगा कि ये कौन सा क्वेश्चन है और क्या इसका आंसर है। देखिएगा, अब आपको पता लग गया होगा कि इसका आंसर क्या है। ठीक है, तो इसका आंसर है सी, कछुआ। सबसे अधिक दिनों तक जीने वाला प्राणी कछुआ है। मछली, हाथी, कुत्ता, ये सब कछुए से कम दिनों तक ही जीने वाले प्राणी हैं। तो सबसे ज्यादा दिनों तक जीने वाला प्राणी कौन सा है? कछुआ है। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, कछुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सर्वप्रथम गवर्नर, सर्वप्रथम गवर्नर जनरल कौन था? ठीक है, भारत का सर्वप्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो आप याद रखिएगा, भारत का सर्वप्रथम governor general William Bentinck, John Paul Canting या फिर जॉन अब्राहिम। तो बताइएगा कि वह कौन है जो भारत का सर्वप्रथम गवर्नर जनरल था। तो यदि आप ऑप्शन नंबर ए लगा रहे हैं विलियम बेंटिंक, तो option number A William Bentinck बिल्कुल सही आंसर होगा। William Bentinck option number A lock कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो याद रखिए, भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? ऑप्शन है बिहार, अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और झारखंड। तो चार ऑप्शन आपके सामने हैं, आपको एक ऑप्शन बताना है जो इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए। तो बताइएगा कि कौन सा आंसर सही होगा। तो आपके पास ऑप्शन है बिहार, अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड। तो भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? वह राज्य है Arunachal Pradesh. Option number B Arunachal Pradesh सही हो जाएगा। अरुणाचल प्रदेश बी ऑप्शन को लॉक कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति किस राज्य के थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति किस राज्य के थे बताइएगा। ऑप्शन है कर्नाटक, बेंगलुरु, हरियाणा, बिहार। तो आपको बताना है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति किस राज्य के थे। तो यहाँ पर यदि हम ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी बेंगलुरु सही आंसर हो जाएगा। Option number B Bengaluru option को लॉक कीजिए, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट है, दुनिया का सबसे बड़ा देश कौन सा है? हाल ही में काफी ज्यादा चर्चा में है दुनिया का सबसे बड़ा देश। तो दुनिया का सबसे बड़ा देश कौन सा है? याद रखिएगा, रूस, यूक्रेन, चीन, भारत, इनमें से दुनिया का सबसे बड़ा देश है रशिया। याद रखिए, रशिया यानी कि जिसको हम बोलते हैं रूस। क्या बोलते हैं? रूस बोलते हैं। तो रूस ऑप्शन नंबर ए सही है, दुनिया का सबसे बड़ा देश है जो हाल ही में काफी ज्यादा चर्चा में है। यूक्रेन और रशिया के बीच में जो युद्ध छिड़ा हुआ है तो उसकी वजह से ये काफी ज्यादा चर्चा में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड वार वन में कितने देशों ने हिस्सा लिया था? वर्ल्ड वार वन में कितने देशों ने हिस्सा लिया था? बताइएगा। World war one, world war one में कितने देशों में हिस्सा लिया था? जल्दी से कमेंट कीजिएगा। आंसर है तीस, पच्चीस, पचास, अट्ठाईस। चार आंसर दिए हुए हैं, इनमें से एक सही है, आपको बताना है। तो बताइए कौन सा ऑप्शन जो है सही होगा। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है थर्टी, यानी कि ए ऑप्शन है थर्टी, तीस। तीस देशों ने वर्ल्ड वार फ़र्स्ट में हिस्सा लिया था। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, लॉक कीजिए। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस की पहली केस भारत में कब पाई गई? कोरोना वायरस की पहली केस भारत में कब पाई गई? तो कोरोना वायरस की पहली केस भारत में पाई गई थी। ऑप्शन है जनवरी 2020, नवंबर 2019, दिसंबर 2019, मार्च 2020। तो आपको सही आंसर का चुनाव करना है। कोरोना वायरस की पहली केस भारत में कब पाई गई थी? स्टूडेंट्स याद रखिएगा, कोरोना वायरस की पहली केस भारत में पाई गई थी जनवरी 2020 में, और अभी तक इसका असर है यह काफ़ी ज़्यादा मात्रा में जनहानि कर चुका है और अभी भी यह काफ़ी ज़्यादा अपना फैलाव कर रहा है। नए नए ट्रेंड यहाँ पर नए नए जो है ये अपना आप में चेंजेस ला रहा है। तो देखिए ये बहुत ज़्यादा खतरनाक है, ये महामारी के रूप में घोषित हो चुका है। कोरोना वायरस की पहली केस भारत में जनवरी 2020 में पाई गई थी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है, इसको आप ध्यान रखिएगा। राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन है आपके पास 5 फरवरी, 26 अगस्त, 27 नवंबर और 11 नवंबर। तो जल्दी से बताइएगा ऑप्शन आपका क्या होगा। राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? स्टूडेंट्स याद रखिए, राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया जाता है आपका 26 अगस्त को। 26 अगस्त को आपका राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया जाता है, तो याद रखिएगा 26 अगस्त, ठीक है। नहीं, ये आंसर गलत होगा, 26 अगस्त नहीं है, 26 अगस्त आंसर नहीं होगा, 11 नवंबर आंसर आपका सही होगा। 11 नवंबर, स्टूडेंट्स याद रखिए 11 नवंबर आपका आंसर है, 11 नवंबर, ठीक है, 11 नवंबर को याद रखिएगा, 11 नवंबर आपका सही आंसर होगा। राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया जाता है 11 नवंबर। नेक्स्ट है international women's day. International women's day कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल वुमेन्स डे कब मनाया जाता है?
तो ऑप्शन है 2 मार्च, 8 मार्च, 26 जनवरी, 15 अगस्त। ऑप्शन आपको दिए गए हैं, सही ऑप्शन का चुनाव करना है। इंटरनेशनल वुमेन्स डे कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा, international women's day option number B आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। 8 मार्च को वुमेन्स डे मनाया जाता है। इंटरनेशनल वुमेन्स डे 8 मार्च, याद रखिए ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट है गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है। गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? याद रखिए स्टूडेंट्स, गोवा मुक्ति दिवस को तो ऑप्शन है आपके पास 2 जून, 19 दिसंबर, 5 जून, 20 नवंबर। तो आपको याद रखना है गोवा मुक्ति दिवस, गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है। यदि आप ऑप्शन लगा रहे हैं ऑप्शन नंबर बी 19 दिसंबर, ऑप्शन नंबर बी 19 दिसंबर यदि आप लगा रहे हैं तो आप बिल्कुल सही हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है, याद रखिए। नेक्स्ट है राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है आपका ऑप्शन में 2 दिसंबर है, 6 दिसंबर है, 5 नवंबर है और 23 दिसंबर है। ठीक है, तो आपको ऑप्शन में बताना है कि राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है। तो याद रखिएगा राष्ट्रीय गणित दिवस यदि आप ऑप्शन मार रहे हैं 23 दिसंबर, तो 23 दिसंबर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। 23 दिसंबर याद रखिएगा, 23 दिसंबर करेक्ट होगा। लॉक कीजिएगा ऑप्शन नंबर डी, राष्ट्रीय गणित दिवस 23 दिसंबर। नेक्स्ट है खट्टे फलों में कौन सा एसिड पाया जाता है? ये सभी स्टूडेंट्स जानते होंगे, सभी भाई जानते होंगे कि खट्टे फलों में कौन सा एसिड पाया जाता है। देखिए ऑप्शन में सल्फ्यूरिक अम्ल है, सिट्रिक अम्ल है, सल्फ्यूरिक और सिट्रिक अम्ल दोनों हैं या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है सही आंसर क्या होगा। तो ज़्यादातर लोग जानते होंगे, कमेंट कीजिएगा, कमेंट कीजिए, कमेंट में लिखिएगा कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो याद रखिएगा खट्टे फलों में एसिड पाया जाता है citric acid, option number B सही होगा, सिट्रिक एसिड पाया जाता है खट्टे फलों में, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, नेक्स्ट है भारतीय संविधान की, भारतीय संविधान को पहली बार कब संशोधित किया गया? भारतीय संविधान को पहली बार कब संशोधित किया गया? याद रखिएगा ऑप्शन में 1960, उन्नीस सौ बासठ, 1948, 1950 आपको मिल सकता है। तो आपको सही ऑप्शन का चुनाव करना है, तो आपका आंसर हो जाएगा 1950। 1950 में भारतीय संविधान में पहली बार संशोधन हुआ था। पहली बार संशोधन 1950 में किया गया था। ऑप्शन नंबर डी आपको बिल्कुल करेक्ट कर देना है।
नेक्स्ट है, महाराणा प्रताप बुलबुल किसे कहते थे? महाराणा प्रताप बुलबुल किसे कहते थे? तो देखिएगा, ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा मजाकिया भी लगता है और परीक्षा के माध्यम से इंपॉर्टेंट भी है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाते हैं कोई स्टूडेंट्स, तो आप जो है इस क्वेश्चन को नहीं छोड़ेंगे। देखिएगा कि किसे कहते थे? खुद को कहते थे, अपने घोड़े को कहते थे, अपनी रानी को कहते थे, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिएगा, सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स जो लगाएंगे वो लगाएंगे ऑप्शन नंबर सी, जो जो बिल्कुल गलत हो जाएगा। ठीक है, गलत नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। Option number B correct answer है, अपने घोड़े को महाराणा प्रताप बुलबुल के नाम से पुकारते थे। नेक्स्ट है, रोलेट एक्ट को किस वर्ष लागू किया गया था? रोलेट एक्ट को किस वर्ष लागू किया गया था? रोलेट एक्ट 1810, 1919, 1920 या 1910 में। तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा, रोलेट एक्ट को किस वर्ष लागू किया गया था? रोलेट एक्ट को किया गया था 1919 में। आप ऑप्शन नंबर बी अगर लगाएंगे तो आप बिल्कुल सही हैं। ऑप्शन नंबर बी 1919 आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। 1919 लॉक कीजिए। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह कहां पर था? सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह कहां पर था? लोथल, कर्नाटक, अंटार्कटिका, इनमें से कोई नहीं। तो सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह कहां पर था ये आप लोग जानिएगा। ऑप्शन है लोथल, कर्नाटक, अंटार्कटिका या इनमें से कोई नहीं। तो सिंधु घाटी का जो बंदरगाह है वो कहां पर था? देखिएगा यहां पर ऑप्शन दिए गए हैं, तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही होगा, लोथल में। लोथल में सिंधु घाटी का बंदरगाह था। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है, अर्जुन अवार्ड किस क्षेत्र में प्रदान किए जाते हैं? अर्जुन अवार्ड किस क्षेत्र में प्रदान किए जाते हैं? तो अर्जुन अवार्ड क्षेत्र में प्रदान किए जाते हैं। ऑप्शन में दिया हुआ है युद्ध में, खेल में, राजनीति में या इनमें से कोई नहीं। आपको सही आंसर का चुनाव करना है। ऑप्शन आपको लिख देना है, आंसर कमेंट में दीजिए, युद्ध, खेल, राजनीति या इनमें से कोई नहीं। अर्जुन अवार्ड किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन यदि आप बी लगा रहे हैं खेल, तो आप बिल्कुल सही हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा कि खेल में अर्जुन अवार्ड दिया जाता है। ठीक है, खेल, अर्जुन अवार्ड खेल में दिया जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट है, नोबेल पुरस्कार कौन दे, कौन सा देश प्रदान करता है? नोबेल पुरस्कार कौन सा देश प्रदान करता है? तो आपका आंसर दिया हुआ है चीन, स्वीडन, रूस, यूएसए। चीन, स्वीडन, रूस, यूएसए। तो आपको भूलना नहीं है, आपका ऑप्शन हो जाएगा यूएसए। यूएसए आपका ऑप्शन हो जाएगा, याद रखिएगा यूएसए नोबेल पुरस्कार प्रदान करता है।
नेक्स्ट है, बैंटिंग ब्लॉक शब्दावली किस खेल से संबंधित है? बैंटिंग ब्लॉक शब्दावली किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से, खो खो से, कबड्डी से, भागम भाग से। तो आप याद रखिएगा, क्रिकेट, खो खो, कबड्डी, भागम भाग में से जो बैटिंग ब्लॉक है, बैटिंग ब्लॉक शब्दावली जो बोली जाती है वो कबड्डी में बोली जाती है, ठीक है। ये कबड्डी से रिलेटेड है बैटिंग ब्लॉक, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, सी ऑप्शन। नेक्स्ट है, वर्ष 2010 की फोर्ब्स 2000 सूची में भारत की कुल कितनी कंपनियां शामिल हैं? वर्ष 2010 की फोर्ब्स 2000 सूची में भारत की कुल कितनी कंपनियां शामिल हैं? तो यहां पर आपको ऑप्शन दिए गए हैं 10, 20, बावन, छप्पन। 10, 20, बावन, छप्पन। आपका ऑप्शन आपका सही है छप्पन। छप्पन आंसर आपका दिया हुआ है ऑप्शन नंबर डी में। तो वर्ष 2000 की फोर्ब्स 2000 सूची में भारत की कुल कितनी कंपनियां शामिल हैं? तो वह हैं छप्पन, फिफ्टी सिक्स कंपनियां आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारत निम्नलिखित में से किसके उत्पादन में आत्मनिर्भर हो गया है? भारत निम्नलिखित में से किसके उत्पादन में आत्मनिर्भर हो गया है? तो वह है पीतल, तांबा, सोना, लोहा। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सी वह धातु है जिसमें भारत उत्पादन में आत्मनिर्भर हो गया है। तो आपका ऑप्शन है, ऑप्शन आपको सही लगाना है, गलत नहीं करना है। आपका ऑप्शन है लोहा, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं आयरन, ठीक है, याद रखिएगा आयरन बोलते हैं लोहे को। भारत इस पर जो है अपने उत्पादन में आत्मनिर्भर हो चुका है। रणथंभौर चीता शरणस्थल कहाँ पर है? रणथंभौर चीता शरणस्थल कहाँ पर है? ऑप्शन है आपके पास बिहार, राजस्थान, हरियाणा, छत्तीसगढ़। बिहार, राजस्थान, हरियाणा, छत्तीसगढ़, इन चार ऑप्शन में से आपको करेक्ट आंसर चुनना है। करेक्ट आंसर बताइएगा, कमेंट कीजिएगा स्टूडेंट, जल्दी से हम आपके कमेंट ले रहे हैं, कमेंट कीजिएगा। रणथंभौर चीता शरण स्थल कहाँ पर स्थित है? तो बिहार, राजस्थान, हरियाणा, छत्तीसगढ़। तो आपके पास जो ऑप्शन होगा, ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा बी ऑप्शन राजस्थान। राजस्थान में रणथंभौर चीता शरण स्थल है, ठीक है, याद कीजिएगा। रिचर पैमाने पर निम्नलिखित में से किसको मापा जाता है? रिचर पैमाने पर निम्नलिखित में से किसको मापा जाता है? आर्द्रता को, तापमान को, भूकंप को, जल स्तर को। तो याद रखिएगा रिचर पैमाने पर मापा जाता है। हमेशा याद रखिए, ये क्वेश्चन बार बार क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है, तो इसको याद रखिएगा कि रिचर पैमाने पर मापा जाता है ऑप्शन नंबर सी भूकंप को। भूकंप को रिचर पैमाने पर मापते हैं। ऑप्शन नंबर सी लॉक कीजिए, आंसर आपका सही होगा। नेक्स्ट है, भारत में कब पहली बार राष्ट्रीय आपातकालीन घोषित किया गया था?
भारत में कब पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया था? आपके पास ऑप्शन है 1960, 1961, 1971, उन्नीस सही आंसर का आपको चुनाव करना है, जल्दी से बताइएगा, कमेंट कीजिए 1960, 1961, 1971, उन्नीस सौ बासठ, ए बी सी डी में कौन सा सही होगा? तो भारत में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया था तो वह किया गया था, याद रखिएगा ऑप्शन में ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए, ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ बासठ में। किसमें? उन्नीस सौ बासठ में आपका पहली बार भारत में राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया था उन्नीस सौ बासठ, ऑप्शन नंबर डी में। ठीक है, नेक्स्ट है महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी? महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी? तो स्टूडेंट्स ऑप्शन है 30 जनवरी 1950, 30 जनवरी 1948, 25 जनवरी 1960 और 26 जनवरी 1950। तो महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी ये आपको बताना है। तो याद रखिएगा 30 जनवरी 1950, 30 जनवरी 1948, 25 जनवरी 1960 और 26 जनवरी 1950 में से सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी की हत्या हुई थी। ऑप्शन नंबर बी याद रखिए, ऑप्शन नंबर बी लॉक कीजिए, सही आंसर है। भारत में लाइसेंस प्राप्त करने की आयु क्या है? भारत में लाइसेंस प्राप्त करने की आयु क्या है? 15 वर्ष, 20 वर्ष, 25 वर्ष, 18 वर्ष। तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा आपको चार ऑप्शन मिलेंगे और पूछेगा भारत में लाइसेंस प्राप्त करने की आयु क्या है, तो भारत में लाइसेंस प्राप्त करने की आयु ऑप्शन में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका देखिएगा ध्यान से, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा डी, ऑप्शन नंबर डी आपका सही है, 18 वर्ष। जो स्टूडेंट्स 18 वर्ष लगाए हैं ऑप्शन नंबर डी वो बिल्कुल सही है, 18 वर्ष आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो स्टूडेंट्स ये थे आज के क्वेश्चन, आप इनको ध्यान से देखिएगा और हो सके तो आप कहीं पर इसको लिख लीजिएगा, ये परीक्षा के माध्यम से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।